इस वक्त पूरा भारत राम मय हैं क्योंकि 22 तारीक का इंतिजार किया जा रहा है और 22 जन्वरी वो तारीक होगी जब भगवान श्री राम की प्रांट प्रतिष्ठा की जाएगी ऐसे में तमाम राम भक्त इस वक्त आयोध्या पहुंच रहे हैं और पूरी दुनिया पूरा व गोरा तो अभृण्व से मैं आपकी मुलाकात करवाती हूँ चोटे हैं ये आपको छोटे और बड़े से गोल मटोल से आपको देख रहे होंगे लेकिन ये बहुत क्रिश्ण भक्त और राम भक्त है और राधा रानिके भी भक्त हैं अभिनाव फैले तो का बहुत-बहुत स कैसे अरजित हुआ क्योंकि आपकी उम्र में तो महज बच्चे शायद खिलोना खेलते हैं वीडियो गेम्स खेलते हैं कैसे मुझे राधाय नानी ने जगन जगा दी जब मैं छोटा सा था मैं अपने दादो जी के उंगदी पकर देता था मुझे मंदिर दे जाओ और घंतों तक भगवान जी के आगे पूझा करता रहता था मैं देखता था कि मंदिर में महीदाय आ रही है वशियर जी को ज़चरा रही है किवल तीन से चार्ड बरश非का था मेरे आगे खिशन जी, राम जी के दिए प्रेम जागरत हुआ तो आपको खिलोने वगरा खेलना वीडियो गेम्स खेलना बिलकुल नहीं पसंद है केवल राधा रानी और कृष्ण आस्था ही है आपकी कृष्ण जी के इलावा कुछ भी सच नहीं है इस संसार में केवल कृष्ण नाम ही पार दे जाएगा केवल राधा नाम ही पार दे जाएगा केवल राम नाम ही पार दे जाएगा बस आपको राम नाम का जब करना है कृष्ण नाम का जब करना है और तो इस संसार से कोई मतलब ही नहीं है इस दुनियांदारी से कोई मतलब ही नहीं है जग क्या जाने खुद को खोकर मैंने सब कुछ पाया है श्र अजदार विद्वान से आप बात कर रहे हैं तो यह सब शुरू कैसे हुआ आपने का तीन से चार साल की उम्र आपकी उस वक्ति आपको क्या शुरुवाद से राधारानी और कृष्ण भक्ति राम भक्ति सब शुरुवाद से पसंद थी कभी काटून्स देखे हूंगे आपन जब बोलने लगा था तब से ही मैंने बगवान शेकिष्ण की राधारानी की भक्ति करना शुरू कर दिया था यह राधारानी की कृपा है मुझपर जो कम उम्र में ही मुझपर अध्यात में जागरिद कर दिया तो अभी आप स्कूल से आ रहे हैं है ना बिनव कि आधी पहस्ते हें viral उनिफॉर्म में या फिर वाहां जो स्कूल की उनिफॉर्म होती है वो पहन कर आप जाते हैं जोब्यादे की वस्तुर फैन कर जाते हैं या या फिर आप जो औरेंज जैसे आम बच्चे जीन्स या फिर टी-शिर्ट्स डालते हैं वो भी पसंद करते हैं मैं बस धोती कुर्टा ही पहनता हूँ मेरा मानना है कि जब मैं फृरिंदा बन जाता हूँ मतुरा जाता हूँ तब मैं देखता हूँ हमारा धोती पहनने का अधिकार है हमारा कुर्टा पहनने का अधिकार है बिल्कुल कुर्टा पहनने का अधिकार है और जो चाहे मन चाहे उम्र कितनी भी हो आपका जो मन करे वो आप बिल्कुल धारन कर सकते हैं तो हैं ही कृष्णि भक्त राधारानी के भक्त लेकिन रहते आप दिल्ली में हैं अभी नव तो दिल्ली में रहकर इतना भक्ती भाव आप रिद्नावन जाते हैं हम हर महीने वृंदा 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 बिन्दाबर द्हाम की महीमा तो AYS형 है बहा पर रिशी निखाए भी महीमा नहीं जान पाती हुं साधाराइब माना है मेरा बृंदाबर में आना-जाना रहता है तो जिभाब करते हैं आपके बहुत सारे प्रदिया और गुश कर oh ho मेरे हठ प्रश्णों का उर्तर देते हैं वह मेरे भाई है नहीं को पहले छीphon ज़ाता हूं मैं परशाधन उसके लिए के साथ Geh ह normal HO. नाम गोवंद्ध. आपकी थाकुर्ची का नाम गोवंद्ध है ठीक है आप कभी ऐयोध्या गये है動画 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है तो ऐसे में जाने की कुछ प्लानिंग है इससे पहले गए हैं कभी आयोध्या हम दिपावदी पर आयोध्या गए थे इस बार हर बार राम जी मेरे ख़ड़ा पर इस बार दिपावदी पर उन्हों मुझे अपने घर बिलाया था योध्या में जाकर तो ऐसा रिगा कि बसमें राम जी की नगरी आ गया राम जी मेरे पास थे और मैं उनके पास हूँ अधिया का नजाड़ा इतना सुन्दर था इतना सुन्दर था उसी कुछ सीमा ही नहीं थी अब आप और अब हम 22 दिनवरी को ब्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी श्राम जी की प्रण प्रदिष्ठा करने जा रही हैं तब भी हम अधिया जाएंगी तो आप देखिए व्रिंदावन भी गए हुए हैं क्योंकि कृष्ण भागते हैं राधा भागते हैं और आप अयोध्या भी गए हुए हैं सुन्दर कौन है जादा व्रिंदावन सुन्दर है या फिर अयोध्या सुन्दर है सुन्दर की बात करें तो दोनों ही सुन्दर हैं कुष्ण जी हमें सिखा कुष्ण जी हमें सिखाते हैं कि कैसे प्रेम करना है और राम जी हमें मर्यादा में रहना सिखाते हैं और राम जी मर्यादा पुरुशोत्तम है यह तो है हर इश्ट से दोनों नगडी में ही जाकर ऐसा एहसास हो जाता है कि बस अब मैं प्रभू के धाम आ गया हूँ यानि आपको अयोध्या जाना भी बहुत जादा पसंद है वरिंदावन के तो आप पुजारी है ही वहाँ पर आप जाते रहते हैं तो 22 तारिक को यानि कि आप जाएंगे वहाँ प्रान प्रतिष्ठा का जो कारिक्रम होगा उसको लेकर और आप राम भक्त हम आपको कहें या कृष्ण भक्त आपको कहें या राधा भक्त आपको कहें कौन सा भक्ति में क्या इस तरीके का भेद होना चाहिए कि बिल्कुल भी लूए नहीं हैं सनातन में कुई भेद नहीं है सनातन में कोई भेद नहीं है ये ऐसा लग रहा है कि बहुत छोटी से उम्र इनकी जरूर है लेकिन जो इनका मस्तिश्क है बिल्कुल समझदा और किसी बुढ़े विद्वान की तरह ये बात करते हैं आपि न आपसे बात करके तो बहुत अच्छा लग रहा है क्या सीखा फिर मात अपिता का सम्मान नहीं हो रहा पहरे किसम में होता था राम जी ने ध रिवा पेड़ी तो ये आगे जाकर कि कुछ भी नहीं कर सकती इसको भी राम जी के जीवन में राम कथा से सीखना चाहिए राम कथा को सुनना ही नहीं रामायन को सुनना ही नहीं उसको अपने जीवन में उतारना भी है और श्री कृष्ण से आपने क्या कुछ सीखा ये तो भ यहां हमें प्रेम करना सिखाती है मैं आपको कुशन जी की इक स्थेस्था सब्सक्राइब कि एक बारि कि forgiving जी और राधा लानी शुरी वृंदावन धाम हाव निधीवन मेरा सरचा रहे थे जा जब राज चरुटने के बाद मातरे जाने लगी तब हमारी रदा रानी के चरण कमलों में ररज़द रग जाती जाकरजी ने चरण कमलों में रढज रग गई है इसे जाके यहां नाजी में दो लो रद राधा रानी के दिये नहीं, ठाकड़ जी निफिर से कहा, राधा रानी इसको धो तो आपके चरन कवनों में रज लग गई है, राधा रानी के दिये नहीं, ठाकड़ जी वो दे, अरे क्या हुआ क्यों नहीं धोड़े, राधा नानी ने कहा जिसको मैं एक बाड अपने चड़नों में रगा देती हूं उसका साथ कभी भी नहीं छोड़ती है। यही कारण है कि अभिनव के भी अब वो अपने हो चुके हैं और अभिनव भी उनको बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहते। आपकी जो दिनचरिया है अभिनव वो क्या है क्योंकि मैंने देखा है आपका एक वीडियो आप तुलसी ची की परिक्रमा कर रहे थे सुबह सुबह आप तुलसा पाठ करते हैं। मैं सुबह साड़े तीन बजे ब्रहमूरत में जग जाता हूं। मैं स्नान करता हूं चार बजे में माला जाप करना शुरू कर देता हूं। में माला जाप गरता हूं। उसके बाद जब सुढियो अधर हो जाता हूं। उनकी परिक्रमा करता हूं। मैं अपने ना को उंचाता हूं। कुछ उनका मेलाचा उुम्हायाद हुद जाता हुं थूं सुछार करता हूं और पर मैं अपने विद्धियादे जाता हूं सब्सक्रांद satp ने अपना समय वितीर कर ता उन अपना करता हूँ मैं अपने ग्रंथ पढ़ता हूँ सुनातन ग्रंथ पढ़ता हूँ भगवत गीता पढ़ता हूँ अपने माता पिता के चरंद बाता हूँ उनकी सेवा करता हूँ तुझी जी के आगे राधे राधे के भजन गाता हूँ ऐसे ही पूरा दिन निकर जाता है अब रा मातरी में दुबारा अपने माता पिता के चरिंदबा कर राधा किष्रिक जी को प्रणाम करकर शयन में आ जाता हूं फिर दुबारा मैं साले तीन बज़े ब्रहमूरत में जगता हूं तो किसी को यकीन होगा कि छोटे बच्चे की ये दिन्चरिया रही है उसको आपको ये चीज़े किसी ने समझाई है किसी ने बताई है माता पिता के जरीव की ब्रहम मुहूरत में ही उठना चाहिए और इसमें मैं अपना होमग भी पूरा करता हूं मेरे महिया और पिताजी ने मिरे से शर्त रखी हुई है कि अगर अपने विध्याले का काम पूरा करोगे तो हम आपको ब्रिंदावन ने कर जाएंगे तो इसमें में को समय निकाल कर अपने विध्याले का काम भी पूरा करन बिल्कुल ये तो बहुत ही अच्छी बात है और एक जगा में यह भी सुन रही थी कि आपको विद्याले जाने का मन नहीं करता आप चाहते हैं कि आपको गुरु कुल भेजा जाये गुरु कुल क्यू नहीं जा रहे फिर आप मुझे महिया नहीं बेश्टी गुरु कुल मेरा मानना है एक स्कूर अच्छा डॉक्टर बिना सकता है अच्छा इंजीनियर बिना सकता है लेकर अच्छा बहुत सारे बच्चों की बहुत सारे सपने होते हैं अब आपकी उम्रे में वह होते हैं अब बिनाव तो बहुत सारी चीज़े सोचते कोई सोचता है मैं इंजीनियर बनुगा कोई डॉक्टर आप क्या बनना चाहते हैं बक्ति भाव तो आपके अंदर इतना सब कुछ है जो आपको बहुत आगे बिल्कुल बेशक ले जाएका लेकिन क्या कोई अंदर इच किश्रय जी के हाथ हों में छोड़ दी राम जी के हाथ हों में छोड़धि व्हाथ हों में चोड़व做 ऑंगा मैं ब्रिज की कुठीगा में रह दोंगा राधा किश्ण वहीं मस्ते हैं जहां प्रेम के मन में हो अरेbelt में महिछया चोड़ दूँ अगर ठोटी किसी कुटिया श्रीधाम व्रिंदावन में हो राधे राधे बहुत छोटी उम्र है अभिनव के लेकिन इतनी समझ हर चीज को लेकर जो भक्ती भाव है उनके अंदर हो किसी को भी मंत्र मुख्द कर सकता है आपको भी अभिनव बहुत सारी बात है आपके साथ की एक भजन या फिर राधरानी का जरूर सुनना चाहेंगे आचर में छूपा दिये जीए श्री राधे खरुना मैं कृपा कीजिए पहरे भी व्यर्थ हुआ कई बार मेरा जीवन मैं तोड़ नहीं पाया मुहमायां के बंधन अब की बारी बचा दिये श्री राधे करुना मैं कृपा कीजिए राधरानी कहती है तुझे में ऐसे क्या गुण है जो मैं तुझे पर कृपा करूं भक्त कहता है मुझे में ऐसे कोई गुण नहीं मैं अगुणों का बंडान हूं लेकिन इस जनम में मैं आपकी शरन में हूँ आप मुझ पर क जिपाक कीजी मेरा घर तो मंदल मैं कभी मिर्शानां से बाइज मंदल से बहार नहीं डीज़ती अब तुम भी बताओ तैसे आओ तुम्हारे पास ब्रबक्त थिन जर्या को किसी हासन पर समीं zu remarkable इस मन के अंदर ही एक बड़ साना बनाया है इसमें आते रहा कीजिए श्री राधे खरुना में कृपा कीजिए हरी दासित बगदी है जगती है रातों में तुम दिल पड़ मत देला बगदी की बातों को सची भगती का बड़ दीजिए राधारानी क्रिपा कीजिए महारानी क्रिपा कीजिए हरी बहुत सुंदर अभिनव बहुत सुंदर और ये मात्रनौ साल के हैं कृष्ण Когда बगते हैं राम भकते हैं लग्ते हैं इंकी दिन्चरिया अपने सुन लिए और आप और हमारी बीडिन चरिया क्या है यच्छत जानते हैं बहुत अесто लगा अभिनव आपके साथ बात करके और आपने जो कुछ हमें सिखाया, जो संदेश दिया हमारे दर्शकों को, बहुत चोटे आप हैं, आपको नहीं पता आप कितने समझदार और विद्वान की तरफ बात करते हैं, आपकी वानी भी बहुत ही मंत्रमुक्द करने वाली है, बहुत चुक्रि राधे, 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 हरी और